हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel computer exam में। दोस्तों आज है 9 मार्च और आज का जो ट्रिपल सी का पेपर हुआ है फ्रेंड्स, उसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसके हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स ने भेज दिया है, जैसे कि प्रिंस कुमार, मोहन सिंह, राजन कुमार, अनु कुमारी और श्रेया ने। इन सभी को हम thank you बोलना चाहेंगे। इन सभी ने हमारे पास क्वेश्चंस भेजे हैं। अगर आने वाले दिनों में आपका भी ट्रिपल सी का एग्जाम होने वाला है तो आप अच्छे से इस वीडियो को देख लीजिए, अच्छे से आप क्वेश्चन को समझ लीजिए। अगर आपका भी एग्जाम होगा तो हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे अपने क्वेश्चंस भी जरूर भेजिएगा, ताकि हम और भी दूसरे स्टूडेंट्स को क्वेश्चंस बता पाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करेंगे। देख लेते हैं पहले क्वेश्चन से। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल टाइम पे पहुंचती रहे। पहला क्वेश्चन हमारा फ्रेंड्स, यूजर जो भी ईमेल प्राप्त करता है वह वहां स्टोर होती है। जो ईमेल, जो यूजर जब कोई ईमेल प्राप्त करता है तो वो कहां पे स्टोर होती है friends? Go in mail box, log start और साइन अप। तो फ्रेंड्स आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर अगर पता होगा तो आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है और एक लाइक बटन जरूर दबा देना है, लाइक जरूर कर देना है इस वीडियो को, अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना है। तो इसका राइट आंसर होता है दोस्तों मेल बॉक्स। जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स हमसे जुड़ पाए। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड हमारा फ्रेंड्स, निम्न में से किस वेब पोर्टल में यूजर अपना निःशुल्क ईमेल अकाउंट बना सकता है? यानी कि फ्री में ईमेल अकाउंट किसमें बना सकता है? Hotmail dot com, Yahoo dot com और जीमेल डॉट कॉम। तो इन चारों ऑप्शन में से फ्रेंड्स कौन सा इसका राइट आंसर है जल्दी से बता दीजिए। अगर आपको थोड़ा भी पता है तो आपको गेस करना है, आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में, ताकि आपका अनुभव बढ़े और आने वाले एग्जाम्स के लिए आप अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो। तो इसका राइट आंसर होगा ये सभी। ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स, इन सभी पे आप फ्री में एक ईमेल अकाउंट बना सकते हैं। एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछ देता है फ्रेंड्स कि ईमेल का full form क्या होता है। तो ईमेल का full form होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक और मेल, और जीमेल का full form पूछता है तो गूगल मेल। तो ये आपको याद रखना है। अब हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लिब्रे ऑफिस कैल्क में मर्ज सेल कमांड किस मेन्यू में उपलब्ध होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा फॉर्मेट मेन्यू में। लिब्रे ऑफिस कैल्क में मर्ज सेल फॉर्मेट मेन्यू में उपलब्ध होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल को डिलीट करने के लिए किस शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं, उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स डिलीट करना हो अगर सेल को कैल्क में तो कौन सा आपको यूज करना चाहिए शॉर्टकट की? तो control plus plus, control plus minus, control plus D और डिलीट। तो आपको किसी को भी इसका आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स। हम आप सभी के कमेंट्स देखते रहते हैं कि किसने कितना सही कमेंट किया है। तो इसका राइट आंसर होता है कंट्रोल प्लस माइनस। आपको बस ए और बी और सी और डी में आपको ऑप्शन का मतलब ऑप्शन देते रहना है कि क्या इसका राइट आंसर है। कमेंट बॉक्स में आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, कुछ लिखना नहीं है। ए बी सी डी में से आप कुछ भी जो भी ऑप्शन आपको सही लगे आपको चूज करना है। और एक बात बताना चाहेंगे फ्रेंड्स कि हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट बुक्स का PDF रखा हुआ है, जो कि बुक्स आपको पूरा स्कैन करा के एकदम बुक्स की पूरी अच्छे तरीके की कॉपी आपको दी जाती है, यानी कि बुक पूरा रहता है उसमें, उस एक PDF में। तो अलग-अलग बुक्स का हमने PDF बना के रखा हुआ है, उसको अगर आप लेना चाहते हैं तो एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। सभी PDF का लिंक करके एक हमने लिंक दिया हुआ है, वहां पर आप जाके देख सकते हैं। अगर आप मार्केट में बुक खरीदने जाते हैं तो बहुत ज्यादा पैसा लगता है आपका, लेकिन यहाँ पे आप बहुत ही कम दाम में पूरे बुक का ही PDF ले सकते हैं। तो एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, in LibreOffice Writer scroll bar option is in which menu. मतलब लिब्रे ऑफिस राइटर में स्क्रॉल बार का जो ऑप्शन होता है फ्रेंड्स, वो किस मेन्यू में होता है, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, काफी आसान क्वेश्चन है। फाइल, इंसर्ट, टूल्स, व्यू। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों व्यू मेन्यू। ये आपको हमेशा याद रखना है, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है और सभी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है? डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितना होता है दोस्तों? 10, 12, 15 और 6। तो इसका राइट आंसर होता है दोस्तों 12 होता है। डिफॉल्ट जो फॉन्ट साइज होता है वो 12 होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, लिब्रे ऑफिस राइटर डॉक्यूमेंट को हम DOC, DOCX, XML जैसे फाइल्स में सेव नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह ओपन सोर्स होता है। तो बिल्कुल ये फॉल्स हो जाएगा फ्रेंड्स, हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और बहुत ही कम समय है आपके पास अगर ट्रिपल सी का एग्जाम देने के लिए फ्रेंड्स, तो हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो PDF का लिंक दिया हुआ है। पहले वाले PDF में है 2500 मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिपल सी के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस, दूसरे वाले PDF में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिपल सी के प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस। तो उनको भी अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। उसको लेने के बाद आप आसानी से ट्रिपल सी में पास हो जाएंगे, बहुत ही आसानी से, इस बात की गारंटी हम दे रहे हैं। तो उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको भी जाके देखिएगा, आप ले सकते हैं वहां से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एक्सपोर्ट डायरेक्ट एज PDF का विकल्प कहाँ मिलता है? एक्सपोर्ट डायरेक्ट एज PDF का विकल्प कहाँ मिलता है दोस्तों? तो स्टैंडर्ड टूल बार में, स्टैंडर्ड टूल बार में यह ऑप्शन आपको मिलता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9, प्रेजेंटेशन स्लाइड शो करने के लिए किस शॉर्टकट की, मतलब कौन सी शॉर्टकट की होती है? तो F5 होती है दोस्तों प्रेजेंटेशन स्लाइड शो करने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the first PC virus was developed in, यानी कि पीसी का, कंप्यूटर का आपका पहला वायरस कब बना था? तो फ्रेंड्स 1986 में पहला वायरस बनाया गया था, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, joystick allows the movements with, यानी कि जॉयस्टिक कितनी डिग्री तक मूवमेंट कर सकता है? तो ये सी इसका राइट आंसर होगा 360 डिग्री एंगल, यानी कि चारों तरफ ये घूम सकता है। जॉयस्टिक गेम खेलने में यूज होता है फ्रेंड्स, ये एक इनपुट डिवाइस होता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, the first computer virus is, पहला कंप्यूटर वायरस क्या था फ्रेंड्स? अभी आपने पढ़ा है कि पहले कंप्यूटर वायरस कब बना था, पहला कंप्यूटर वायरस, लेकिन उसका नाम क्या था फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स क्रीपर। ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपके भी एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 13, कंप्यूटर के द्वारा संपादित होने वाले मुख्य कार्य हैं। कंप्यूटर के द्वारा संपादित होने वाले मुख्य कार्य कौन से हैं फ्रेंड्स? तो all of the above, arithmetic operation, logical operation, storage and relative. तो फ्रेंड्स ये सभी होते हैं, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, एग्जाम में आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। और फ्रेंड्स अगर आप अच्छे तरीके से ट्रिपल सी की तैयारी करना चाहते हैं तो हमने बहुत सारे अच्छे प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसमें कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने बताया है, तो उसको भी आप अगर एक बार देख लेते हैं, सभी वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो इस बात की गारंटी हम ले रहे हैं कि आप बहुत ही आसानी से पास हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में सभी प्लेलिस्ट का लिंक दिए हुए हैं हमने, तो वहां से आप जाके एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा, सभी वीडियो को देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, माइक्रो प्रोसेसर को स्विचिंग डिवाइस के रूप में किस पीढ़ी में, पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया? तो फोर्थ जनरेशन में इसका प्रयोग किया गया माइक्रो प्रोसेसर को स्विचिंग डिवाइस के रूप में। अब ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, पहली पीढ़ी के कंप्यूटर का मुख्य कंपोनेंट है। तो मतलब पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में कौन सा उसका मेन कंपोनेंट था फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर होगा friends vacuum tubes and valves, ये आपको याद रखना है। वैक्यूम ट्यूब भी आप अगर याद रखेंगे तो आप बहुत ही आसानी से टिक कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन सा भारत का सुपर कंप्यूटर है? तो फ्रेंड्स परम, अनुपम, पेस, ये तीनों जो है friends all of the above Bharat के सुपर कंप्यूटर्स हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बैंकिंग क्षेत्र में अधिक संख्या में चेकों को तेज निस्तारण के लिए इसमें से कौन सा डिवाइस प्रयुक्त होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा M I C R, magnetic ink character recognition. Magnetic ink character recognition इसका full form होता है, ये भी आपको याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है? इन चारों में से, इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है फ्रेंड्स? लाइनक्स, यूनिक्स, मतलब कि यूनिक्स और लाइनक्स, एमएस विंडो और नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा लाइनक्स जो है एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बाइट का प्रतिनिधित्व करने के लिए 8 बिट के समूह का उपयोग किया जाता है, यानी कि एक बाइट बनने के लिए 8 बिट्स लगते हैं, तो ट्रू हो जाएगा दोस्तों। ये आपको आसानी से पता होना चाहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। एक बाइट बनाने के लिए 8 बिट्स लगते हैं, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 20 हमारा फ्रेंड्स, सीडी रोम में उपलब्ध प्रोग्राम हमेशा वायरस मुक्त होते हैं, तो ट्रू और फॉल्स में आपको चूज करना है दोस्तों, तो ये बिल्कुल फॉल्स हो जाएगा। सीडी रोम में उपलब्ध जो भी प्रोग्राम होते हैं फ्रेंड्स वो हमेशा वायरस मुक्त नहीं होते हैं, उसमें वायरसेज आ सकते हैं, उसके भी चांसेज बहुत ज्यादा होते हैं, ये आपको याद रखना है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये सारे। और फ्रेंड्स अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो PDF का लिंक दिया हुआ है, तो उनको भी आप ले सकते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से आपको CCC में पास करा देगा, जिसमें कि फर्स्ट वाले में है 2500 क्वेश्चन, दूसरे वाले में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट प्रीवियस क्वेश्चन है वो सारे, तो उसको पढ़ने के बाद आप आसानी से पास हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक प्रिंटर का रिजोल्यूशन डीपीआई में मापा जाता है। एक प्रिंटर का रिजोल्यूशन जो होता है फ्रेंड्स वो डीपीआई में मापा जाता है, तो बिल्कुल ट्रू हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22 है हमारा friends, Umang app launched by, यानी कि किसने उमंग, उमंग ऐप को लॉन्च किया? आरबीआई, यूपीआई, एनपीसीआई और एनईएफटी। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स एनपीसीआई, एनपीसीआई, ये आपको याद रखना है। अब एनपीसीआई का full form पूछता है फ्रेंड्स आपके एग्जाम में बहुत बार, तो एनपीसीआई का full form होता है national payments corporation of India, ये आपको याद रखना है। तो ये थे फ्रेंड्स आज के हमारे टॉप 22 क्वेश्चंस जो कि हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स ने भेजे थे। अगर आने वाले दिनों में आपका भी एग्जाम होने वाला है दोस्तों, तो हमें इस व्हाट्सएप नंबर पे आप भी क्वेश्चंस जरूर भेजिएगा, हम आपका नाम भी लेंगे, बताएंगे भी और आपको thank you भी बोलेंगे। सभी स्टूडेंट को बताएंगे हम कि आपके द्वारा ये क्वेश्चंस भेजे गए थे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स इसी के साथ अगले वीडियो में। उससे पहले फ्रेंड्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने PDF का लिंक दिया हुआ है, उसे एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। उसके बाद अगर आपको लेना चाहिए तो आप ले लीजिएगा, क्योंकि वो मोस्ट इंपोर्टेंट PDF है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thank you दोस्तों।